आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Samsung फ़ोन में Dual Sim Settings की। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को एक बार ओपन कर लीजिए और यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे आएंगे आप तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर कनेक्शंस के नाम से। कनेक्शंस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आपको मिलेगा मोबाइल नेटवर्क के नाम से एक ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए और यहाँ पर अगर आप इंटरनेट यूज़ करते हैं तो डेटा रोमिंग को आप ऑन कर दीजिए। वोल्टी कॉल्स को भी आप यहाँ से इस टाइप से ऑन करिए। सिम टू के लिए भी आप इसे ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर नेटवर्क मोड पर क्लिक करके एल टी ई सेलेक्ट कर लीजिए। सेम आपको सिम टू के लिए भी इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। फिर आप बैक आइए, आपको मिलेगा एक ऑप्शन सिम कार्ड मैनेजर का, इस पर आप क्लिक करिए। यहाँ पर आपको दोनों सिम कार्ड को इस टाइप से इनेबल रखना है। अगर आपका सिम डिसेबल है तो इस पर क्लिक करके इसे इनेबल करिए, नीचे ओके करिए। फिर आपको नीचे मिलता है कॉल्स का ऑप्शन। कॉल्स पर क्लिक करके आप जिस सिम से कॉल करेंगे वो सेलेक्ट करिए, या फिर अगर आप आस्क ऑलवेज करेंगे तो हर बार आप चॉइस कर सकते हैं कॉल करते वक्त। तो यहाँ पर हम आस्क ऑलवेज करते हैं। उसके बाद आपको मिलेगा मैसेजेस का ऑप्शन। सेम आपको मैसेज के लिए Sim 1 या फिर सिम 2 को सेलेक्ट करना है। मोबाइल डेटा पर क्लिक करके आप Sim 1 या फिर सिम 2 सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप कॉल फॉरवर्डिंग या फिर कॉल वेटिंग के ऑप्शंस को यूज़ करेंगे तो उसके लिए आप डायलर को ओपन करिए, ऊपर तीन डॉट पर क्लिक करिए, सेटिंग्स का एक ऑप्शन आएगा, सेटिंग्स पर क्लिक करिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको मिल जाएगा नीचे की तरफ सप्लीमेंट्री सर्विसेज का ऑप्शन। इस पर आप क्लिक करके आप देख सकते हैं call forwarding, call bearing, call waiting के ऑप्शंस को आप यूज़ यहाँ से कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।